जब भी कभी आप data visualization पे काम कर रहे होते हैं तो आपको पता है कि एक चार्ट का या एक प्लॉट का खूबसूरत दिखना बहुत ज़रूरी है और उसके कुछ एलिमेंट्स हैं जो उसकी खूबसूरती को और भी बढ़ाते हैं। हम उन एलिमेंट्स पे बात करेंगे अब, और इस लेक्चर में हम देखेंगे कि चार्ट को ब्यूटीफाई कैसे किया जाता है या फॉर्मेट कैसे किया जाता है ताकि वो एक रिपोर्ट के लिए अच्छा लगे, खूबसूरत लगे। कलर्स कौन से यूज़ होंगे, एक्स एक्सिस किस तरीके से होता है, वाई एक्सिस किस तरीके से होता है, ये सारी चीज़ें अब मैं आपको इस लेक्चर में बताने वाला हूँ। Let's jump into it. अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और लाइक नहीं किया तो प्लीज़ डू इट, और लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है जिसमें power bi और टैबलियो का कंप्लीट कोर्स फ्री में अवेलेबल है। Let's jump into it. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला चार्ट हमने पिछले लेक्चर के अंदर बनाया था। हमने टिप्स का डेटा सेट यहाँ पे लोड किया था और हम इस डेटा सेट पे काम करके ये वाला चार्ट लेके आए थे। अब आपको पता है कि यहाँ पे राइट साइड के अंदर आपके पास मल्टीपल किस्म की यहाँ पे पेन्स मौजूद हैं। पहली फिल्टर की पेन है, जैसे आप इस चार्ट पे क्लिक करेंगे you will see the options coming up for this chart. अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये चार्ट डिसअपियर हो जाएगा and you can create another chart based on the database जो आपके पास यहाँ पे मौजूद है। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले इस चार्ट पे क्लिक करना है। चार्ट पे क्लिक करने के बाद you will see कि आप स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं कंट्रोल की को प्रेस करके और अपने माउस के व्हील को अप एंड डाउन घुमा के, ठीक है। तो ये मैंने स्क्रॉल डाउन करने के बाद इसे यहाँ पे सेट कर लिया, फिक्स कर लिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि इस चार्ट के अंदर कुछ खसूसियात हैं, वो कौन-कौन सी हैं। यहाँ पे आपका चार्ट जो है वो बेसिकली इस एक डब्बे के अंदर है और आप इस एक डब्बे को इस तरीके से खींच के बड़ा छोटा कर सकते हैं and it will actually show you the chart like this. इसके अलावा आप किसी भी एक चार्ट की बार को आप सेलेक्ट कर सकते हैं by clicking on that specific bar. अगर आप नहीं चाहते ऐसा करना, so you can also select one bar और डबल क्लिक करेंगे तो सारी की सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। On the other side you will see कि जैसे आप किसी के ऊपर माउस होवर करके लेके जाते हैं you see a lot of things going on there, ठीक है। सो ये सारी की सारी इंटरेक्टिव चीज़ें और किस चीज़ को आपने शो करवाना है किसको नहीं करवाना है, you can see कि जैसे मैं यहाँ पे कोई काम करता हूँ मेरी राइट साइड पे फॉर्मेट की ऑप्शन ओपन हो चुकी है and it actually brings me there. जैसे मैं ये लाइंस पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे राइट साइड पे ये हॉरिजॉन्टल लाइंस आ गई हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ये चेंज हो गया। जैसे मैं दोबारा से इस पर क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से लाइंस आ गई हैं, ठीक है। And now we will see, मैं चाहता हूँ कि ये हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ से डिसअपियर हो जाएं। I will go here, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, डबल क्लिक किया हॉरिजॉन्टल लाइंस पे एंड you will see कि मेरे पास ये ऑटोमेटिकली हॉरिजॉन्टल लाइंस आ गई हैं। On the other side I can go to the format tab, ये वाली फॉर्मेट की, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल की, इसे मैं ऑन ऑफ कर सकता हूँ। जैसे मैं इसको ऑफ करूँगा मेरी लाइंस डिसअपियर हो जाएंगी, ठीक हो गया।
इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फॉर्मेट में काफ़ी ज़्यादा ऐसी ऑप्शंस मौजूद हैं जो आप अपनी मर्ज़ी से चेंज भी कर सकते हैं और उनके साथ आप प्ले आउट भी कर सकते हैं। जैसे साइज़ एंड स्टाइल में देखा जाए तो हाइट एंड विड्थ इसकी इतनी है, हॉरिजॉन्टल ये वाली रेशियोज़ हैं। पैडिंग क्या है कि साइज़ जो है साइडों पे, प्लॉट के साइडों पे कितनी कितनी स्पेस छोड़नी है। बैकग्राउंड कौन सा रखना है, वाइट रखना है या कोई नहीं रखना है। मैं बैकग्राउंड को ऑफ करता हूँ तो उसका बैकग्राउंड मूव हो जाएगा। आप यहाँ से डार्क बैकग्राउंड रखना चाहते हैं, you can also do that. Look, तो ये बैकग्राउंड आ गया। It's totally up to you कौन सा लेना है। विजुअल बॉर्डर्स आप लाना चाहते हैं, मैं इसे ऑन करता हूँ, you will see कि हमारे पास इस प्लॉट के बॉर्डर्स आ चुके हैं। मैं इसको दोबारा से क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं बॉर्डर्स को ऑफ कर दूंगा तो there is no borders here. So you can also add the borders. Borders क्या होते हैं, वो बेसिकली आपके प्लॉट को और भी खूबसूरत बनाते हैं। यहाँ से बॉर्डर्स की थिकनेस भी आप चेंज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थिकनेस 15 कर दी, you will see कि ये मेरे पास इस तरीके से बॉर्डर्स जो हैं वो आ चुके हैं। So visual, sorry, this is roundness not thickness, and you can also play with this visual borders. अगर आप खेलना चाहते हैं तो इसको ऑन कर लें, वरना ऑफ कर दें। फिर ये शेडोज़ का बटन है। शेडो क्या करते हैं, ये बेसिकली आपके चार्ट का शेडो देते हैं। अब गौर करें कि आपके चार्ट का एक शेडो आ चुका है and it actually enhances the capability of using a chart inside a dashboard. ठीक है, तो आप शेडो को यूज़ कर सकते हैं। शेडो के अलावा आप शेडो को बंद करें तो रीसेट टू डिफॉल्ट्स पे भी जा सकते हैं कि जो स्टार्ट में था वही आ जाए। ठीक है, एंड then आपके पास यहाँ पे टाइटल है। टाइटल आप कोई भी लिख सकते हैं, जो भी टाइटल आप यहाँ पे लिखेंगे वो यहाँ पे चेंज होता जाएगा। मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ average of total bill paid by male और फीमेल। ये देखें यहाँ पे ये चेंज हो गया। अब इसकी मैं हेडिंग भी चेंज कर सकता हूँ। इसको हेडिंग 2 करूँगा ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, नॉर्मल रखूँगा तो इस तरीके से आ जाएगा, हेडिंग 3 रखूँगा तो इस तरीके से आ जाएगा। And then I can also change the font. For example मैं यहाँ पे कॉम सेंस, ये वाला जो कॉमिक सेंस फॉन्ट है ये मुझे पसंद है, मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे इसे बोल्ड करना है मैं बोल्ड कर दूंगा, बोल्ड नहीं करना तो नहीं करूँगा, अंडरलाइन करना है अंडरलाइन कर दूंगा, यहाँ से मैंने इटैलिक करना है तो इटैलिसाइज भी इसे मैं कर सकता हूँ। ठीक है, और इसको मैं यहाँ से बढ़ा भी सकता हूँ। You will see कि यहाँ से मैं बढ़ाऊंगा वहाँ से टाइटल बढ़ रहा है। और इसी तरीके से टेक्स्ट का कलर मैं ब्लू भी कर सकता हूँ और मैं अपनी मर्जी से कोई भी कलर रख सकता हूँ। और यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी कर सकता हूँ इसकी based on some other condition, जो अभी नहीं हम बाद में देखने वाले हैं। बैकग्राउंड कलर कोई रखना है रखते हैं, वरना आपकी मर्जी। यहाँ से ये सेंटर में आ जाएगा, यहाँ पे लेफ्ट लाइन और राइट लाइन भी आप इसे कर सकते हैं। Then text को रैप करना है वो भी आप कर स-, अ, कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं करना तो it's, it's up to you. तो मैं इसको ऑफ रखता हूँ। फिर सब टाइटल आ गया, हमने कोई भी सब टाइटल नहीं ऐड किया लेकिन हम यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ क्रिएटेड बाय codanics, ठीक है। सो मैंने ये लिखा है तो क्रिएटेड बाय codanics वहाँ पे शो हो गया। इसको हेडिंग 4 करेंगे, ऑब्वियसली मेन टाइटल की हेडिंग 3 है या 2 है तो इसकी 4 होनी चाहिए। यहाँ पे इसका फॉन्ट भी ऐसा होना चाहिए which shows कि ये टोटली डिफरेंट चीज़ है। और यहाँ पे मैं इसको लाइट ब्लू कलर के साथ शो कर देता हूँ which says कि यहाँ पे जो मेरे जो कलर स्कीम है वो ब्लू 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 इस तरीके से चल रही है।
And then we come towards the divider. We don't have any divider, लेकिन अगर आप ऐड करना चाहें तो आपका टाइटल और, अ, नीचे जो है वो डिवाइडर आ जाएगा and it should be there something like this. तो मैंने ये डिवाइडर ऐड किया, सॉलिड लाइन लगानी है, डैश लगानी है, इट्स अप टू यू। मैं यहाँ पे सॉलिड लाइन लगा देता हूँ और इसकी विड्थ मैं थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ, ठीक है। मैं दस पी एक्स इसकी विड्थ रखता हूँ, विच इज़ बिट मोर। मैं चार पे ले आता हूँ, यू सी कि यहाँ पे चेंजेस आ रही हैं। So this is how I can change the width, ठीक है। अब इसके अलावा विड्थ के बाद यहाँ पे स्पेसिंग भी हम चेंज कर सकते हैं। कस्टम स्पेसिंग हम अपनी मर्जी से रख सकते हैं, space below title, space between subtitle या below subtitle and so on so forth. आप अपनी मर्जी से इसे चेंज कर सकते हैं। फिर चलते हैं एक्स एक्सिस की तरफ। ये है एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस क्या होता है? बेसिकली जो एक्स एक्सिस होता है वो इस तरीके से, अ, प्लॉट का नीचे वाला हिस्सा होता है, वाई एक्सिस ये वाला हिस्सा होता है, ठीक है। And now we are going to see कि हमारे पास अगर हमने यहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अंदर कोई चेंजेस करनी है, मैं यहाँ पे इसे क्लिक करता हूँ, यू विल सी कि हमारे पास यहाँ पे ये, अ, एक्स एक्सिस के अंदर आ चुका है। तो ये वैल्यूज़ जो हैं एक्स एक्सिस की वो नाइन टेन इस तरीके से चलेंगी, यानी कि अगर आप इसके साइज़ को बढ़ाएंगे यू विल सी कि मेल और फीमेल ये एक्स एक्सिस की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। सो मैं इसको बारह पे ले जाता हूँ और इसे बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है, मेल और फीमेल। फिर हमारे पास इनका कलर है, मैक्सिमम हाइट है, सो ऑन सो फोर्थ, ये हमने लिख दिया। कॉन्कैटिनेट लेबल्स को भी आप कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं, इट्स, इट्स अप टू यू कि दोनों इकट्ठे इकट्ठे चलें। फिर इनका टाइटल है, title text should be similar to the auto one. Auto का मतलब है जो आप कॉलम सेलेक्ट करें वो इसका टाइटल हो जाए। आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप अपनी मर्जी से भी बड़ा छोटा लेटर लिख सकते हैं, तो ऑटो भी ठीक है, इस तरीके से भी ठीक है। स्टाइल आपका कौन सा है जनाब? शो टाइटल ओनली, और इस स्टाइल के अंदर आपके पास ये टाइटल आ चुका है, लेकिन आप चाहते हैं कि इसका जो फॉन्ट साइज़ है वो चौदह हो ताकि मुझे नज़र आए, और ऑब्वियसली जो इसका रखना है वही आपने वाई एक्सिस का रखना है, ठीक है। So it should look like that. Layout में क्या है जी, मिनिमम कैटेगरी जो विड्थ है उसकी ट्वेंटी पिक्सल है। अगर आपके पास ज़्यादा कैटेगरीज होंगी then you will have multiple different things, ठीक हो गया। तो वाई एक्सिस पे जाता हूँ, सेम वही चीज़ है, मैं टाइटल के अंदर जाने के बाद इसको चौदह कर देता हूँ because we have done the same thing with sex column. अब लीजेंड्स जो हैं ऑन रखने हैं या ऑफ रखने हैं, it's totally up to you. हमारे पास जो लीजेंड है वो बेसिकली डे वाइज जो यहाँ पे चीज़ें चल रही हैं वो लीजेंड है, तो इसको हम डे भी कर सकते हैं कैपिटल लेटर के साथ। तो ये लीजेंड का टाइटल हो गया, ये इसकी ऑप्शन है, टॉप लेफ्ट पे रखना है, टॉप सेंटर करना है, इसको आपने राइट स्टैक्ड करना है समथिंग लाइक दिस, या किस जगह पे आपने लेके जाना है। मैं सेंटर राइट पे ले जाता हूँ इसे, या मैं इसे बॉटम लेफ्ट पे ले आता हूँ, या मैं इसे बॉटम सेंटर में ले आता हूँ, इट्स अप टू यू। तो मैं टॉप राइट जो है वो बेसिकली ज़्यादा पसंदीदा पॉइंट है मेरा, तो मैं यहाँ पे ले आता हूँ, ठीक है। सो ये टॉप राइट पे आ गया। अब इस टेक्स्ट की बेस पे हम इसका फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं और इसको बोल्ड या अंडरलाइन भी कर सकते हैं। मैं इसको बोल्ड नहीं रखना चाहता and it would be like this, it's fine. अब जी टाइटल इसका मैंने डे रख दिया। अब आते हैं ग्रिड लाइंस के ऊपर। हॉरिजॉन्टल ग्रिड लाइंस जो मैंने रिमूव की थी, I will keep it removed, मैं हॉरिजॉन्टल पे नहीं काम करूंगा। और इसके बाद।
Grid lines के बाद हमारे पास है जूम स्लाइडर। मैं यहाँ पे ऑन पे क्लिक करता हूँ, यू विल सी कि हमारे पास यहाँ पे जूम स्लाइडर आ गया। आप जैसे ही स्केल को ऊपर नीचे करेंगे then you can actually select the range और आप जूम इन कर सकते हैं एक स्पेसिफिक रेंज में। तो ये डैशबोर्ड की खासियत ये है कि जो भी डेटा आपको टोटल बिल का चाहिए आप उसकी बेस पे इसे जूम कर सकते हैं और ये यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जूम स्लाइडर इस तरीके से भी आ सकते हैं। Talking about this additional, uh, uh, visuals, आप यहाँ पे डेटा लेबल्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके से डेटा लेबल्स भी आ जाएंगे। तो आप ये ऑप्शंस यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं इस जगह पे क्लिक करने के बाद। ऑन द अदर साइड यहाँ पे अगर आप देखें तो, अ, हमारे पास जूम स्लाइडर हमने ऑन कर लिया है और स्लाइडर लेबल्स जो हैं वो भी हम ऑन कर सकते हैं। इट्स अप टू अस कि हमने स्लाइडर के लेबल्स ऑन करने हैं, टूल टिप्स हमने ऑन करनी है नहीं करनी है, इट्स अप टू अस। फिर कॉलम्स की बात करें तो ऑल सीरीज पे जो चीज़ चेंज करेगी वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं फ्राइडे का कलर जो है ब्लू की बजाय मैं कुछ ये वाला रखना चाहता हूँ, I can do that, it's totally up to me. और या मैं ये वाला रखना चाहता हूँ तो फ्राइडे का कलर इस तरीके से हो गया। So I can select specific column या स्पेसिफिक सीरीज और उसकी बेस पे I can design the colours something like this. So Saturday का मैंने ऐसे रख लिया, संडे का मैं ये वाला रख लेता हूँ, and it should be different according to the color palette. और मैं यहाँ पे थर्सडे का जो है कलर, हम्म, ये वाला रख लेता हूँ, ठीक है। So this is how I can play with this colours. Border मैं ऑफ किया हुआ है, मैं ऑन करूँगा तो सभी के सभी के ऊपर बॉर्डर भी लग जाएगा। ऑब्वियसली मैंने यहाँ पे ऑल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे बॉर्डर ऑन कर देना है और सभी के ऊपर बॉर्डर लग गया। एंड मैच कॉलम कलर के अंदर अगर आप करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से कॉलम कलर जो है वो मैच हो जाएगा। ऑन दी अदर साइड अगर आप चाहते हैं कि बॉर्डर की विड्थ बढ़ानी है, यू विल सी कि हर किसी का बॉर्डर जो है वो चेंज हो रहा है। कलर जो है बॉर्डर का मैं ब्लैक कर देता हूँ, समथिंग लाइक दिस, और इसकी विड्थ थोड़ी सी मैं कम कर देता हूँ ताकि कम से कम खूबसूरत लगे। So I think this is enough. Layout पे जाते हैं, रिवर्स ऑर्डर करना है तो आप इस तरीके से कर देंगे, रिवर्स हो जाएगा एंड यू विल सी कि आपका जो ऑर्डर है वो चेंज हो रहा है। सॉर्ट बाय वैल्यूज़ करेंगे तो ये असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर चेंज हो जाएगा, ठीक है। So this is how you can actually play with this. अब आप चाहते हैं कि कम से ज़्यादा की तरफ जाए, यू कैन डू दैट। आप चाहते हैं ज़्यादा से कम की तरफ है, you can also do that. तो ये हमने रिवर्स ऑर्डर किया, ये देखें। अब आप चाहते हैं कि ये सॉर्ट बाय वैल्यू डिसेंडिंग में से असेंडिंग में करना है तो आप रिवर्स कर देंगे, simple. So this is how you can play with it, ठीक है। And now I can also do something like this, space between categories, जो मैंने पहले भी बताया था, यू कैन एक्चुअली इन्हांस और decrease the space. And then data labels पे चलते हैं। ये डेटा के लेबल्स हैं जो ऊपर शो हो रहे हैं। ऑल सीरीज के जो हॉरिजॉन्टल हैं या टाइटल उनके आपने रखने हैं, इट्स टोटली अप टू यू। मैं यहाँ पे टाइटल भी रख देता हूँ ताकि आप देखें कि जितने भी ऊपर डेटा लेबल्स आ रहे हैं इनके टाइटल भी मेरे पास आ रहे हैं। And I can also put the details अगर मैं चाहता हूँ तो। सो डिटेल्स क्या होंगी कि आप कोई भी एक कॉलम ऐड करके इसमें डिटेल लें, बैकग्राउंड रखना वो भी रख लें, layout भी रख लें। प्लॉट एरिया बैकग्राउंड अगर आपको चाहिए कि कुछ और बैकग्राउंड रखना, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। And then you can also design a reference line which I am not going to do that. So ये विजुअलाइजेशन कर करके कर करके आपको अंदाज़ा होगा कि आपका plot now looks a bit better than the previous plot. मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से ले जाता हूँ, थोड़ा सा इसको मैं इस तरीके से बड़ा भी कर सकता हूँ। It's totally up to my taste कि मैं किस तरीके से इस प्लॉट को रखना चाहता हूँ। प्रॉपर्टीज़ में हम हेडर के आइकन्स जो हैं उनको भी देख सकते हैं, टूल टिप्स ऑन करने वो भी, एडवांस ऑप्शन में जाके रिस्पॉन्सिवनेस भी इसकी ऐड कर सकते हैं। अगर मैं इसको ऑफ करूँगा you will see कि now it won't response to the, uh, dashboard जो हमारा फाइनली बनना है। खैर ये हमारे पास कुछ इसकी ऑप्शंस हैं, अगर आप चाहें तो सभी को डिफ़ॉल्ट पे भी कर सकते हैं, कोलैप्स ऑल कैटेगरी भी कर सकते हैं, and it's totally up to you. तो आप यहाँ से कोई भी प्लॉट की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उन्हें चेंज कर सकते हैं। अब इसका काम एक और मैं कर सकता हूँ, कैसे मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके शो एज टेबल भी इसको कर सकता हूँ, एंड यहाँ पे इसका प्रॉपर टेबल आ गया, which is one of the best thing about the plot, कि आप पूरे के पूरे प्लॉट को यहाँ पे जो आपने प्लॉट किया है, समरी आई है आपके पास एवरेज की, उसका टेबल भी आ गया। And this is how your dashboard will look like at the end. तो ये टेबल आपके सामने मौजूद है। अगर आप राइट क्लिक करते हैं इस पूरे प्लॉट पे, so you can also view some other things. ठीक है जी, तो इस तरीके से आप प्लॉट का टेबल भी बना सकते हैं and then you can play with it. अच्छा जी, अब हमने क्या करना है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अब न्यू कैलकुलेशन भी कर सकते हैं, कैंसिल, और एनालाइज भी कर सकते हैं एंड then summarise भी कर सकते हैं इसको। मैं समराइज पे क्लिक करता हूँ, you will see कि हमारे पास यहाँ पे आ, कोई भी एक समरी का जो पैटर्न है वो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई भी एक नैरेटिव जनरेट कर सकते हैं, हमने किस तरीके से इस पे काम किया। मैंने जैसे प्लॉट पे राइट क्लिक करके समराइज किया, you see mail in day Sunday made up 14.43% of average total bill, और ये इसकी प्रॉपर पूरी की पूरी डिटेल आ गई। तो इस पूरे प्लॉट की इंटरप्रिटेशन आपके सामने मौजूद है, which is very good. And at the end you see कि अगर इसको मैं शो एज टेबल करता हूँ and it will look like this. ठीक है, तो क्रिएटेड बाय codanics आ गया, ये टेबल है और ये पूरे का पूरा टेबल हमारे पास कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। And then I can go back to the codanics, ये वाला जो हमने प्लॉट बनाया है, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। And now you can see कि हमारा जो प्लॉट है वो बेसिकली एक बेहतरीन प्लॉट नज़र आ रहा है, और हम यहाँ से फिल्टर लगाने के बजाय यहाँ से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं कि हमें कौन सा डेटा चाहिए। And then we can try like 20 से ऊपर किस तरीके से डेटा नज़र आता है and how we can play with it. So this is how you can actually create your own table और data and plot it and make it beautiful for the people around.
अब आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप इस तरह के प्लॉट बनाएं, इसको इंटरप्रेट करें और कोई भी एक डेटा सेट पकड़ें, उस पर मेहनत करें और प्लॉट को खूबसूरत बनाने की कोशिश करें। There are some colour rules, colour palettes, जो आपने कलर ब्लाइंड लोग हैं उनको जो कलर नज़र नहीं आते वो कभी भी यूज़ नहीं करने प्लॉटिंग में। आपने वही कलर यूज़ करने हैं जो आपको नज़र आते हैं और उनको भी नज़र आते हैं। So there are some colour blind palettes online, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ एक दफ़ा। आपने क्या करना है, गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपने यहाँ पे लिखना है कलर ब्लाइंड पैलेट्स। तो यहाँ पे जाके आपको ये कलर पैलेट्स इस तरीके से नज़र आएंगे। You can see कि यहाँ पे वही कलर्स आपको नज़र आएंगे जो कलर ब्लाइंड को नज़र सही तरीके से आए। यानी कि दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो कलर ब्लाइंड हैं, उनको एक कलर नज़र नहीं आता या वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कलर्स के अंदर, तो you can actually see different colour blind palettes out there और इनको यूज़ करें। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको डिफरेंट किस्म के plots बना के दिखाऊंगा एंड you will see कि प्लॉटिंग बहुत आसान है power bi को यूज़ करते हुए। आपसे मेरी रिक्वेस्ट सिंपल इतनी सी है कि like, share and subscribe, subscribe क्या था, सब्सक्राइब और चैनल, एंड इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।